हेलो दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Angreji academy में। दोस्तों देखिए, आज हम आपके लिए कुछ एक मॉडल पेपर टाइप में लेके आए हैं। देखते हैं आपकी तैयारी कैसी है। उसमें से मोस्ट इंपॉर्टेंट Questions हमने इंक्लूड किए हैं। I hope कि निश्चित रूप से आपको एक दो एक Questions इसमें मिल जाए। एक दो से नहीं, मैंने देखा है कि इसमें आपकी प्रिपरेशन का भी पता चल जाएगा कि आपकी प्रिपरेशन कैसी है। तो चलिए देखिए, बिना किसी देरी के हम स्टार्ट करते हैं। हमारे जो फिफ्टी Questions हैं उनको यहाँ पर डिस्क्राइब करेंगे। देखिए, वाल्मीकि ने राजस्थान के भूभाग को क्या नाम दिया था? तो वाल्मीकि ने राजस्थान के जो भूभाग था उसको मरुकांतार क्या दिया था दोस्तों? मरुकांतार नाम दिया था। नेक्स्ट आता है दोस्तों, अरावली पर्वत श्रृंखला के प्रमुख दर्रे कौन से हैं? तो अरावली पर्वत श्रृंखला के दर्रे जो हैं, देखिए रोहतांग व नाथुला दर्रा ये तो सिक्किम में है, आप ये ध्यान रखना, नाथुला दर्रा वो सिक्किम में है, हम इन, इनकी बात नहीं कर रहे हैं, बात कर रहे हैं इसमें से कि अरावली पर्वत श्रृंखला है उनके दर्रे कौन से हैं। तो केवड़ा की नाल, देसूरी की नाल, हाथी घोड़ा की नाल, बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन है दोस्तों ये। तो यहाँ पे आपका कौन सा आंसर आता है? दूसरा आता है। इसको अच्छे से इस क्वेश्चन को तैयार कर लेना दोस्तों, और कोई आपके पास में चारा नहीं है, देख लेना। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, अधिकांश मानव सभ्यताओं का नदियों के किनारे पनपने का कारण क्या था दोस्तों? देखिए वहाँ पे अधिकांश जो मानव सभ्यताएं हैं वो नदियों के किनारे ही पनपती थी, तो उनका मुख्य कारण जो है वो क्या था? वहाँ की नदियों द्वारा लाई गई उपजाऊ मिट्टी का होना, पानी की उपलब्धता होना, नदियों का परिवहन के मार्ग के रूप में प्रयोग, इन सभी का यहाँ पे आपको क्या आ जाएगा आंसर आ जाएगा फोर, ये सभी की सभी थी। ठीक है दोस्तों, आगे आपका आंसर आता है, यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा किन पवनों से होती है? तो देखिए राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा है वो किन पवनों से होती है दोस्तों? बंगाल की खाड़ी का जो मानसून है उसके द्वारा ही राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा होती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। आगे दोस्तों, निम्नलिखित मुगल शासकों में सर्वप्रथम किसने राजा की आकृति से युक्त सिक्के चलाए थे? देखिए दोस्तों, राजा की आकृति से युक्त सिक्के जहांगीर ने चलाए थे और वो निसार नामक सिक्के कहलाए थे। कौन से सिक्के कहलाए थे दोस्तों? निसार नामक सिक्के कहलाए थे। आगे आता दोस्तों, राजस्थान में वालरा कृषि का एक प्रकार है। वालरा कृषि किसको बोलते हैं दोस्तों? वालरा कृषि है वो स्थानांतरित कृषि कहलाती है, उसको हम वालरा कृषि भी कहते हैं। ठीक है, पहाड़ों के साइड में झाड़ जखाड़ को साफ करके जो कृषि की जाती है उसको हम वालरा कृषि कहते हैं दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है कि भेड़ के ऊन का अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? भेड़ के ऊन का अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है दोस्तों? तो देखिए यहाँ पे आपका था अविका नगर टोंक में। देखिए दोस्तों यहाँ पे इसका जो स्थापना दिवस हाल ही में मनाया गया था, उनसठवां स्थापना दिवस मनाया गया था चार जनवरी 2020 को, और इसकी स्थापना हुई थी, अनुसंधान संस्था की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी। ये भी थोड़ा सा डेट आपको ध्यान में रखना है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, वर्ष 2011 की जनगणना के आधार पर राजस्थान के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए कौन सा कथन सही नहीं है? सर्वाधिक महिला साक्षरता जयपुर में, वैसे दोस्तों आपको क्या आता है, आंसर यही है, ये इसके कथन में सही नहीं है। तो देखिए आपको मैं थोड़ा सा बता दूं, राजस्थान की कुल जनसंख्या जो यहाँ पर है आपकी जनगणना के आधार पर 11 के आधार पर साक्षरता का प्रतिशत है वो कितना है, छियासठ पॉइंट एक है दोस्तों। पुरुष साक्षरता कितनी है दोस्तों, सेवेंटी नाइन पॉइंट टू है। महिला साक्षरता कितनी है दोस्तों, फिफ्टी टू। ठीक है, तो यहाँ पे जयपुर न होकर महिला साक्षरता कहाँ न होकर, जयपुर न होकर यहाँ पे क्या आना चाहिए दोस्तों, यहाँ पे कोटा आना चाहिए। कितनी है, सिक्सटी फाइव पॉइंट नाइन। ठीक है दोस्तों, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आज का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आता है कि किस भूमि बंदोबस्त ने कृषकों द्वारा खेती की गई भूमि पर से उनके अधिकारों को नष्ट कर दिया था। तो दोस्तों यहाँ पे आता है आपको स्थायी बंदोबस्त। किस भूमि बंदोबस्त ने, स्थायी बंदोबस्त ने कृषकों द्वारा खेती की गई भूमि पर से अधिकारों को नष्ट कर दिया था। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों आपका, राज्यों में कृषिगत औजारों को बनाने के लघु कारखाने। ठीक है दोस्तों, लघु कारखानों की बात कर रहा है, तो यहाँ पे आपका जो आंसर आएगा वो क्या है दोस्तों, इसके अंदर गज सिंहपुर गंगानगर। ठीक है दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, किसी भी राज्य को बीमारू राज्य की श्रेणी में रखने का आधार है। तो किसी भी राज्य को बीमारू राज्य की श्रेणी में रखने का आधार उसके आर्थिक पिछड़ापन होता है दोस्तों। अगर आर्थिक रूप से पिछड़ा हुआ है तो वह बीमारू राज्य की श्रेणी में आएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस शहर को सन सिटी कहा जाता है? तो आप सभी जानते हो जोधपुर को सन सिटी कहा जाता है दोस्तों। नेक्स्ट आपका आता है, कपिल धारा तीर्थ कहाँ स्थित है? देखिए कपिल धारा तीर्थ है वो किशनगंज बारा वहां पर स्थित है दोस्तों। कौन सा? कपिल धारा तीर्थ है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसलिए इसको अच्छे से याद कर लेना। नेक्स्ट आता है, जेम्स टोड ने किस दुर्ग की तुलना एटुस्कन से की है? एटुस्कन से की है दोस्तों। यहाँ पे आपका आंसर जो आता है वो क्या आता है दोस्तों, कुंभलगढ़ का दुर्ग। और ये कौन से दुर्ग की श्रेणी में आता है दोस्तों? ये गिरी दुर्ग की श्रेणी में आता है, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, राजस्थान का जल दुर्ग गागरोन किन दो नदियों के संगम पर स्थित है? जल दुर्ग गागरोन, गागरोन दुर्ग किस श्रेणी में आता है? जल दुर्ग में आता है। और वो किन दो नदियों की? तो यहाँ पे आता है आपकी काली सिंध और आहू, इन दोनों के संगम पे कौन सा दुर्ग स्थित है? गागरोन का दुर्ग स्थित है। नेक्स्ट, भारत के प्राचीन टाटा नगर नाम से विख्यात राज्य के पुरातात्विक स्थल की रेड टोंक में एशिया का सबसे बड़ा भंडार मिला है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये समझो कि ये तो छपने वाला ही है। तो ये क्या है? भंडार मिला है प्राचीन सिक्के का। ठीक है दोस्तों, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको थोड़ा अच्छे से ध्यान करके याद कर लेना। मंडोर के प्रतिहार माने जाते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे मंडोर के प्रतिहार है वो ब्राह्मण माने जाते हैं। और यहाँ पे मंडोर के प्रतिहारों का आदि पुरुष कौन है? हरिश्चंद्र है। ये भी आपको याद रखना, कई बार अगर आपसे पूछ ले तो।
नेक्स्ट है, निम्न में से किसे चौहान शिलालेखों में मतंगा कहा जाता है? मतंगा कहा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आता है विग्रहराज द्वितीय को चौहान शिलालेखों में मतंगा कहा जाता है। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट आता है अलाउद्दीन की जालोर विजय का प्रमुख कारण था। तो जालोर विजय का प्रमुख कारण था दहिया राजपूत सरदार बीका द्वारा विश्वासघात किया जाना। देखिए दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दोस्तों। ये समझो कि आपको ये आपकी जो पेपर है उसमें छपने ही वाले हैं। मेवाड़ के रक्षक के रूप में स्मरण किया जाता है, तो मेवाड़ के रक्षक के रूप में भामाशाहों को, मेवाड़ का रक्षक भामाशाह को स्मरण के रूप स्मरण किया जाता है, यानी कि उसको याद किया जाता है। नेक्स्ट है, संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध अभियोग की कार्यवाही शुरू की जाती है लोकसभा के द्वारा, राज्यसभा के द्वारा, संसद के किसी भी सदन में, उच्च न्यायालय के द्वारा। तो दोस्तों इसके अंदर आपका कहता है कि सदन के किसी भी सदन में राष्ट्रपति के विरुद्ध महाअभियोग की कार्यवाही की जा सकती है। नेक्स्ट आता है दोस्तों शेखावाटी में ग्राम कटराथल में अप्रैल 1934, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है, किसके नेतृत्व में हजारों जाट महिलाओं ने किसान आंदोलन में भाग लिया था? तो यहाँ पे आता है आपका किशोरी देवी। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट है 1936 में मदाराम ने बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना किस स्थान पे की थी? तो बीकानेर प्रजामंडल की स्थापना कलकत्ता में हुई थी। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट आता है राजस्थान के स्वतंत्रता संग्राम का भामाशाह है। दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजस्थान का भामाशाह दामोदर दास राठी को कहा जाता है। स्वतंत्रता संग्राम की बात कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट आता है राजस्थान के एकीकरण प्रक्रिया के समय मत्स्य संघ की वार्षिक आय कितनी थी? देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन नया है और निश्चित रूप से आपसे पूछ सकते हैं। यहाँ पे आ, आता आपका आंसर एक सौ चौरासी लाख रुपए वार्षिक आय थी उनकी। दोस्तों बहुत ही गजब क्वेश्चन लेके आए आपके लिए। राजस्थान की कौन सी महिला दुनिया की दस खूबसूरत महिलाओं में शुमार थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राजमाता गायत्री देवी। कौन थी दोस्तों? राजमाता गायत्री देवी। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आता है धुरमेड़ी स्थान किस लोक देवता से संबंधित है? धुरमेड़ी। देखिए दोस्तों ये जो धुरमेड़ी है वो यहाँ पे गोगा जी, किससे है? गोगा जी। इनका जन्म कहाँ हुआ था? चूरू के ददरेवा में, और बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट आता है दोस्तों दादू खोल यानी कि दादू जी की गुफा कहाँ स्थित है दोस्तों? तो ये आता है आपका नारायणा जयपुर के अंदर। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। दादू खोल यानी कि दादू जी की गुफा कहाँ स्थित है? नारायणा, जो ये जगह कहाँ पर स्थित है? जयपुर में स्थित है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आता है त्रिपुर पूर्णिमा कहते हैं। तो त्रिपुर पूर्णिमा किसको कहते हैं दोस्तों? तो त्रिपुर पूर्णिमा कार्तिक पूर्णिमा को बोलते हैं। क्या बोलते हैं? त्रिपुर पूर्णिमा। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट आपका आता है कि श्री रामदेव पशु मेला में मुख्यतः कौन सी नस्ल का क्रय विक्रय किया जाता है? रामदेव पशु मेले में कौन सी नस्ल की जो गोवंश है, गाय हैं, उनका क्रय विक्रय किया जाता है? तो यहाँ पे नागौरी हैं। और जो ये एक चीज़ और याद रखना, ये जो पशु मेला भरता है ना, इसके प्रणेता कौन है? उमेद सिंह। कौन है? उमेद सिंह है। और ये भरता कौन सी, कैसी, किस नस्ल की गाय हैं? नागौरी नस्ल की गाय हैं, ये आपको याद रखना है। ठीक है, राजस्थान में किस वर्ष में सती प्रथा को जयपुर रियासत ने गैर कानूनी घोषित किया था? सती प्रथा को जयपुर रियासत ने कब घोषित किया था दोस्तों? तो इसका आपका आंसर था अठारह में। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है दोस्तों, अलवर जिले के जोगी जाति के लोग किस वाद्य यंत्र को बजाते हैं? कौन सी जाति के लोग? जोगी जाति के लोग कौन सी वाद्य यंत्र को बजाते हैं? तो आपका आंसर आता है भपंग। किसको बजाते हैं? भपंग को बजाते हैं। नेक्स्ट आपका पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र उद्धृत किए जाते हैं। तो देखिए पिछवाई कला में यहाँ अपना आता है, इसका जो आंसर है वो क्या बनता है? राजपूत राजाओं के जीवन से। पिछवाई कलाओं में बने जो चित्र हैं वो किन से संबंधित हैं? राजपूत राजाओं के जीवन से संबंधित हैं। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट आपका आता है कि भारतीय संसद के अपर हाउस को क्या कहते हैं? देखिए दोस्तों अपर हाउस होता है ना, वो राज्यसभा होता है, उच्च सदन जिसको अपन बोलते हैं। तो क्या आएगा यहाँ पे? राज्यसभा आ जाएगा। नेक्स्ट आपका हिंदी में सर्वप्रथम भारतीय लिपि का शास्त्र, किसका भाई? भारतीय लिपि का शास्त्र का लेखन किया गया था किसने? पंडित गौरी शंकर ओझा द्वारा। किसके द्वारा किया गया था? पंडित गौ, गौरी शंकर ओझा के द्वारा। नेक्स्ट आपका आता है निम्न में से नकदी फसल कौन सी है? तो नकदी फसल की बात कर रहा है यहाँ पे, तो देखिए नकदी फसल ज्वार है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट आता है दोस्तों लूणी नदी को निम्न सहायक नदियों में अरावली पर्वतमाला से नहीं निकलने वाली नदी क्या है? तो देखिए यहाँ बांडी भी है, लीलड़ी है, जवाई है, ये सारे तीनों की तीनों हैं, लेकिन यहाँ पे आपका आंसर क्या आता है? जोजड़ी नदी जो है ना वो लूणी की सहायक नदियों में नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो ये भी एक अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट आता है ग्राम सभा की बैठकों का अध्यक्ष। तो आपको सभी को पता है कि ग्राम सभा की बैठकों का अध्यक्ष की अध्यक्षता कौन करता है? सरपंच करता है गांव का। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यपाल अध्यादेश कब जारी करता है? तो दोस्तों राज्यपाल है वो अध्यादेश कब जारी करता है? तो यहाँ पे आता है कि जब विधानसभा का सत्र न चल रहा होता है तो राज्यपाल अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक है, करता है। उसके बाद में मंत्रिमंडल सचिवालय का राजनीतिक प्रमुख होता है। मंत्रिमंडल सचिवालय का राजनीतिक प्रमुख कौन होता है दोस्तों? तो यहाँ पे आपका जो आंसर आता है वो कौन है? मुख्यमंत्री। कौन होता है दोस्तों? मुख्यमंत्री होता है। उसके बाद में नेक्स्ट आपका आता है कि सबसे लंबा कार्यकाल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, राजस्थान के किस मुख्य सचिव का रहा था? तो देखिए बी एस मेहता। कौन से मुख्य सचिव का रहा था? बी एस मेहता का सबसे लंबा कार्यकाल रहा था दोस्तों। उसके बाद में नेक्स्ट आता है आपका राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति की जाती है।
किसके द्वारा की जाती है नियुक्ति? मुख्यमंत्री की सलाह पर राज्यपाल के द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है। राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट आपका क्या आता है, निम्नलिखित में से किस उत्खनन से चांदी की मुद्रा पंचमार्क प्राप्त हुई थी? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सभ्यताओं से संबंधित क्वेश्चन है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या आता है दोस्तों, बैराट। ठीक है दोस्तों, किससे आता है? बैराट। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य, सर्वाधिक लिंगानुपात वाला राज्य कौन सा भाई? केरल है, ये याद रखना। उसके बाद में नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन के संचालन हेतु आजाद मोर्चा, किसका गठन? आजाद मोर्चे का गठन कहाँ हुआ था? तो आजाद मोर्चे का गठन दोस्तों जयपुर में हुआ था और रामकर्ण जोशी और दौलत भंडारी के द्वारा यहाँ पे आजाद मोर्चे का गठन किया गया था भारत छोड़ो आंदोलन संचालन हेतु। ये भी एक वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन, मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री बनाए गए थे। देखो मैंने आपको बताया था सो गो माही, तो यहाँ पे आपका क्या आता है, शोभा राम कुमावत मत्स्य संघ के प्रधानमंत्री बनाए गए थे। सो गो माही, इसका मतलब शोभा राम कुमावत, गोकुलाल असावा, माणिक्यलाल वर्मा, हीरालाल शास्त्री, ऐसे मैंने आपको कुछ टिप्स बताए थे। नेक्स्ट आपका क्या आता है, देखिए दोस्तों ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तीरिया तेल हमीर हट चढ़न दूजी बार, ये किस दुर्ग के शासक से संबंधित है? तो दोस्तों ये जो आपका आता है रणथंभौर के दुर्ग के बारे में, ये यहाँ पे रणथंभौर का जो शासक था उनके बारे में ये वाली बात कही गई है कि तिरिया तेल हमीर हट चढ़न दूजी बार, ठीक है ना, ये किस दुर्ग के शासक से, तो रणथंभौर दुर्ग के शासक के बारे में ये वाली बातें कही जाती हैं। नेक्स्ट दोस्तों, जब कुछ दिनों तक वर्षा होने के बाद यदि एक, दो या कई सप्ताह तक वर्षा न हो तो इसे क्या कहा जाता है दोस्तों? तो इसको मानसून विच्छेद कहा जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है आज के सेशन का अंतिम क्वेश्चन आता है, बाकी हम अगले सेशन में करेंगे। आज के सेशन के लिए देखिए क्या कह रहा है कि कृष्ण क्रांति, ठीक है दोस्तों, प्रश्न क्या बना हमारा, कृष्ण क्रांति का संबंध किस उद्योग से है? कृष्ण क्रांति का संबंध किस उद्योग से है? तो यहाँ पे आपका था खनिज तेल उद्योग है, उसका संबंध कृष्ण क्रांति से है। ठीक है दोस्तों, इस तरह से हमने ये 50 क्वेश्चंस किए हैं और I hope कि ये क्वेश्चन आपकी प्रिपरेशन को बताएंगे। बाकी हम नेक्स्ट सेशन में देखेंगे। Thanks for watching it.